Welcome to next exam. आज है 1 April 2023 और 1 April 2023 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज के इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व बैकअप दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 31 मार्च को विश्व बैकअप दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। एक्चुअल में आजकल हर इंसान के लिए डाटा इंपॉर्टेंट होता जा रहा है। उसकी कुछ मेमोरी उसके पास डाटा के रूप में होती है, कुछ डॉक्यूमेंट उसके पास उसके डाटा के रूप में होते हैं। तो डाटा हर इंसान के लिए आजकल इंपॉर्टेंट है। अपने कीमती डिजिटल दस्तावेजों की रक्षा करने के लिए और अपने डाटा को सुरक्षित रखने के लिए ये विश्व बैकअप दिवस हर साल 31 मार्च को मनाया जाता है। अच्छा, 31 मार्च को ही international transgender day of visibility भी मनाया जाता है और अंतर्राष्ट्रीय ड्रग चेकिंग दिवस ये भी 31 मार्च को मनाया जाता है। तो 31 मार्च को इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए जाते हैं। 1 मार्च को शून्य भेदभाव दिवस मनाया गया। 3 मार्च को विश्व वन्यजीव दिवस मनाया गया। 4 मार्च को राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस और विश्व मोटापा दिवस मनाया गया। 6 मार्च को विश्व टेनिस दिवस मनाया गया। 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस और नो स्मोकिंग डे मनाया गया। 9 मार्च को विश्व किडनी दिवस मनाया गया। 10 मार्च को सीआईएसएफ का चौवनवां स्थापना दिवस मनाया गया। 14 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय गणित दिवस और अंतर्राष्ट्रीय पाई दिवस मनाया गया। 15 मार्च को विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया गया। 16 मार्च को राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस मनाया गया। 17 मार्च को वर्ल्ड स्लीप डे मनाया गया। 18 मार्च को वैश्विक रिसाइकलिंग दिवस मनाया गया। 20 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय प्रसन्नता दिवस, वर्ल्ड ओरल हेल्थ डे और विश्व गौरैया दिवस मनाया गया। 21 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस और नस्लीय भेदभाव के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया गया। 23 मार्च को विश्व मौसम विज्ञान दिवस मनाया गया। 24 मार्च को विश्व क्षय रोग दिवस मनाया गया।
25 मार्च को अजन्मे बच्चे का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। 27 मार्च को विश्व रंगमंच दिवस मनाया गया और 23 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय शून्य अपशिष्ट दिवस और राजस्थान का स्थापना दिवस मनाया गया। तो मार्च में इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। मार्च में सबसे इंपॉर्टेंट है ये विश्व जल दिवस, इसे आप जरूर याद रखना, ये 22 मार्च को मनाया जाता है। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने शिक्षा और रोजगार में 10% एडब्ल्यूएस कोटा अधिसूचित किया है? तो अभी कर्नाटक सरकार ने शिक्षा और रोजगार में 10% इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन कोटा अधिसूचित किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब कर्नाटक ने किया तो ये है मैप में कर्नाटक। कर्नाटक की कैपिटल क्या है? बैंगलोर। कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर कौन है? बसवराज बोम्मई। और कर्नाटक के गवर्नर कौन है? थावर चंद्र गहलोत। अभी कर्नाटक ने चौवन साल बाद संतोष ट्रॉफी जीती। प्रधानमंत्री मोदी ने कर्नाटक में शिवमोग्गा हवाई अड्डे का उद्घाटन किया है। कर्नाटक सरकार ने अमृत नगरोत्थान योजना की घोषणा की। कर्नाटक के मुख्यमंत्री ने 108 नम्मा क्लिनिक लॉन्च की है। कर्नाटक में एशिया का सबसे बड़ा हेलीकॉप्टर कारखाना खोला गया। अच्छा, कर्नाटक के दो डांस फेमस हैं, यक्षगण और डोलू कुनीता। कर्नाटक में कौन कौन से नेशनल पार्क हैं? बांदीपुर, अंसी, नगरहोल, बनरकट्टा और कुद्रेमुखा नेशनल पार्क। ये कर्नाटक के इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में उत्तर प्रदेश में कहाँ सेरीकल्चर मेले का उद्घाटन किया गया? तो अभी उत्तर प्रदेश में गोरखपुर में सेरीकल्चर मेले का उद्घाटन किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। सेरीकल्चर किसे कहते हैं? रेशम कीट पालन को सेरीकल्चर कहते हैं। तो उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में सेरीकल्चर मेले का उद्घाटन किया गया। अब उत्तर प्रदेश, तो ये है मैप में उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है? लखनऊ। और लखनऊ किस नदी के किनारे स्थित है? गोमती नदी के किनारे स्थित है। उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ। उत्तर प्रदेश की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु है बारहसिंगा, राजकीय पक्षी है सारस या क्रौच, राजकीय पुष्प है पलास और राजकीय वृक्ष है अशोक का वृक्ष। अच्छा, अभी एससीओ की पहली पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी वाराणसी को घोषित किया गया है। उत्तर प्रदेश सरकार ने इलेक्ट्रिक वाहनों की खरीद पर रोड टैक्स और पंजीकरण शुल्क माफ करने की घोषणा की। उत्तर प्रदेश सरकार ने फैमिली आईडी पोर्टल लॉन्च किया है।
24 जनवरी को उत्तर प्रदेश का स्थापना दिवस मनाया गया और उत्तर प्रदेश सरकार प्रकृति और पक्षी महोत्सव के सातवें संस्करण की मेजबानी करेगी। अच्छा, उत्तर प्रदेश में दुधवा नेशनल पार्क है, कतरनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और पीलीभीत टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में टाटा पावर ने किसे एमडी एंड सीईओ के रूप में नियुक्त किया है? तो टाटा पावर के अभी तक एमडी एंड सीईओ थे प्रबीर सिन्हा, अब फिर से टाटा पावर ने इनको ही एमडी एंड सीईओ अपॉइंट किया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है, ये हैं प्रबीर सिन्हा। अच्छा, अभी एक्सिस सिक्योरिटीज का नया MD and CEO Pranav Haridasan को नियुक्त किया गया। एनडीटीवी ने यूके सिन्हा को गैर कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त किया है। कॉटन कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के सीएमडी के रूप में ललित कुमार गुप्ता को नियुक्त किया गया और ताजिकिस्तान में संयुक्त राष्ट्र के रेजिडेंट कोऑर्डिनेटर के रूप में के आर पार्वती को नियुक्त किया गया। ये अभी रिसेंट अपॉइंटमेंट है, ये आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने चाय बागानों को विशेष प्रोत्साहन के रूप में चौसठ करोड़ रुपए वितरित किए हैं? तो अभी असम सरकार ने चाय बागानों को विशेष प्रोत्साहन के रूप में चौसठ करोड़ रुपए वितरित किए। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, चाय बागान सुन के कुछ याद आया? हिमाचल प्रदेश की कांगड़ा चाय को अभी यूरोपियन जीआई टैग मिला है। इंडियन जीआई टैग इसे 2005 में मिल गया था, लेकिन अभी यूरोपियन जीआई टैग मिला है। और अब असम सरकार ने चाय बागानों को विशेष प्रोत्साहन के रूप में चौसठ करोड़ रुपए आवंटित किए हैं। अब असम, तो ये है मैप में असम। असम की कैपिटल क्या है? दिसपुर। असम के चीफ मिनिस्टर कौन है? हेमंता बिस्व शर्मा। और असम के नए गवर्नर कौन बने हैं? गुलाब चंद्र कटारिया। अच्छा, अभी पहला बोडोलैंड अंतर्राष्ट्रीय ज्ञान महोत्सव असम में हुआ है। असम का नया डीजीपी ज्ञानेंद्र प्रताप सिंह को नियुक्त किया गया। असम सरकार ने मटियाबाग हवा महल का अधिग्रहण किया है। असम के मंत्रिमंडल ने सफाई कर्मचारी आयोग बनाने के लिए विधेयक को मंजूरी दी है। अच्छा, असम में कट्टी बिहू, बगरुम्बा, भोरताल और झुमुर ये लोक नृत्य फेमस हैं। असम में कौन कौन से नेशनल पार्क हैं? काजीरंगा, मानस, ओरंग, डिब्रू सैखोवा, रायमोना और देहिंग पटकई। जिसमें से काजीरंगा नेशनल पार्क इकलौता ऐसा नेशनल पार्क है जो सैटेलाइट फोन से कनेक्ट हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीरो मोटोकॉर्प का सीईओ किसे नियुक्त किया गया? तो अभी निरंजन गुप्ता को हीरो मोटोकॉर्प का सीईओ अपॉइंट किया गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है, ये है निरंजन गुप्ता और इन्हीं को हीरो मोटोकॉर्प का सीईओ अपॉइंट किया गया। अभी बीपीसीएल का अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक जे कृष्ण कुमार को नियुक्त किया गया। टीसीएस का सीईओ के कृतिवासन को नियुक्त किया गया। हनीवेल ने सीईओ के रूप में बिमल कपूर को नियुक्त किया और पीएफआरडीए का अध्यक्ष दीपक मोहंती को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में स्पेस सिस्टम डिजाइन लैब का उद्घाटन किया गया?
तो अभी गुजरात में स्पेस सिस्टम डिजाइन लैब का उद्घाटन किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। इसका उद्देश्य विकास को बढ़ावा देना और भारत में निजी क्षेत्र की अंतरिक्ष फर्मों के योगदान को बढ़ाना है। अब गुजरात, तो ये है मैप में गुजरात। गुजरात की कैपिटल है गांधीनगर। गुजरात के चीफ मिनिस्टर हैं भूपेंद्र भाई पटेल और गुजरात की गवर्नर कौन है? आचार्य देवव्रत। अच्छा, अभी गुजरात की बरडा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को एशियाई शेरों के लिए दूसरे घर के रूप में प्रस्तावित किया गया है। जस्टिस सोनिया गोकानी गुजरात के हाईकोर्ट की मुख्य न्यायाधीश बनी है। राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस अहमदाबाद में आयोजित हुई है। पशुओं के लिए भारत के पहले आईवीएफ मोबिलिटी यूनिट की शुरुआत गुजरात में की गई। गुजरात विधानसभा ने अनधिकृत विकास विनियमितीकरण विधेयक पारित किया है और अडानी न्यू इंडस्ट्रीज ने मुंद्रा में भारत का सबसे बड़ा पवन टरबाइन स्थापित किया है। अच्छा, गुजरात में गिरी नेशनल पार्क है, ये एशियाटिक लॉयंस के लिए फेमस है। सरदार सरोवर डैम है, नल सरोवर लेक है, थोल लेक है, कंकड़िया लेक है और खिजाड़िया लेक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे ने किस राज्य में 100% रेल विद्युतीकरण हासिल किया है? तो अभी इंडियन रेलवे ने हरियाणा में 100% विद्युतीकरण हासिल किया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है, यानी कि हरियाणा में रेलवे का जितना भी ब्रॉड गेज नेटवर्क है ये पूरा का पूरा इलेक्ट्रीफाई हो चुका है। अब हरियाणा, तो ये है मैप में हरियाणा। हरियाणा की कैपिटल क्या है? चंडीगढ़। हरियाणा के चीफ मिनिस्टर कौन है? मनोहर लाल खट्टर। और हरियाणा के गवर्नर कौन है? बंडारू दत्तात्रेय। अभी उत्तर भारत का पहला परमाणु संयंत्र हरियाणा में बनेगा। गृह मंत्री अमित शाह ने हरियाणा की पुलिस को प्रेसिडेंट्स कलर अवार्ड से सम्मानित किया है। छत्तीसवां सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेला फरीदाबाद में हुआ है। हरियाणा की टीम ने 48वीं नेशनल जूनियर वॉलीबॉल चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है। और अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव का आयोजन कुरुक्षेत्र में किया गया। हरियाणा के कुरुक्षेत्र में इसका आयोजन किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने अपनी पहली पुस्तक why can't elephants be red लिखी है? तो ये बुक का नाम है why can't elephants be red, इसको वाणी त्रिपाठी ने लिखा है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है, वाणी त्रिपाठी। ये भारतीय सेंसर बोर्ड की सदस्य हैं और अभिनेत्री भी हैं। इन्होंने अपनी पहली बुक लिखी है why can't elephants be red, ये बच्चों के लिए बुक है। अच्छा, अभी डॉक्टर एस ए हसन के द्वारा लिखी गई पुस्तक वॉर एंड वुमेन का विमोचन किया गया। रचना विश्वास ने Bipin the man behind the universe नामक पुस्तक लिखी है और डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी द्वारा लिखित उपन्यास पागल खाना को व्यास सम्मान 2022 के लिए चुना गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे कलकत्ता हाईकोर्ट का कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया? तो अभी जस्टिस टी एस शिवगणमन को कलकत्ता हाईकोर्ट का कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं जस्टिस टी एस शिवगणमन, इनको कलकत्ता हाईकोर्ट का कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सी राज्य सरकार म्यांमार के शरणार्थियों को निर्दिष्ट केंद्रों पर रखेगी? तो अभी मणिपुर सरकार म्यांमार से आए हुए शरणार्थियों को निर्दिष्ट केंद्रों पर रखेगी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। आपको पता है जो म्यांमार कंट्री है ये अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मिजोरम और नागालैंड के साथ बॉर्डर शेयर करता है, जिसमें से मणिपुर के साथ इसका कुछ बॉर्डर ऐसा है जहां पे बाढ़ नहीं लगी हुई है। तो जब म्यांमार में अभी संकट आया था उस टाइम शरणार्थी म्यांमार से मणिपुर में आ गए। अब म्यांमार से जो शरणार्थी मणिपुर में आए हैं इनको निर्दिष्ट केंद्रों पर मणिपुर सरकार रखेगी और जब म्यांमार में शांति हो जाएगी तो इनको वापस म्यांमार में भेज दिया जाएगा। अब मणिपुर, तो ये है मैप में मणिपुर। मणिपुर की कैपिटल क्या है? इम्फाल। मणिपुर के चीफ मिनिस्टर कौन है? एन वीरेंद्र सिंह। और मणिपुर की गवर्नर कौन है? अनुसुईया उइके। अभी मणिपुर के राज्यपाल ने प्राकृतिक खेती पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन किया। पांच दिवसीय यशांग उत्सव मणिपुर में मनाया गया। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने 120 फीट ऊंची पोलो प्रतिमा का उद्घाटन मणिपुर में किया। मणिपुर में गान नगाई उत्सव मनाया गया। पूर्वोत्तर ओलंपिक खेलों में मणिपुर लगातार दूसरी बार टॉप पर रहा और अमूर फाल्कन फेस्टिवल का सातवां संस्करण मणिपुर में मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया का तीसरा और भारत का दूसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम कहां बनेगा? तो ये राजस्थान में बनेगा। दुनिया का तीसरा और भारत का दूसरा क्रिकेट स्टेडियम ये राजस्थान में बनेगा। भारत का दूसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम होगा। दुनिया का पहला क्रिकेट सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम कौन सा है? नरेंद्र मोदी स्टेडियम, ये गुजरात के अहमदाबाद में है। दूसरे नंबर पर सबसे बड़ा स्टेडियम कौन सा है? मेलबर्न स्टेडियम, ये ऑस्ट्रेलिया में है। और तीसरा अब राजस्थान के जयपुर में बनेगा। अब राजस्थान, तो ये है मैप में राजस्थान। राजस्थान की कैपिटल क्या है? जयपुर। राजस्थान के चीफ मिनिस्टर कौन है? अशोक गहलोत। और राजस्थान के गवर्नर कौन है? कलराज मिश्र। अभी 23 मार्च को राजस्थान का स्थापना दिवस मनाया गया। भारत की पहली व्यवहार प्रयोगशाला जयपुर में स्थापित की जाएगी। एमएसएमई औद्योगिक प्रदर्शनी और मेले का उद्घाटन कोटा में हुआ है। 18वीं विश्व सुरक्षा कांग्रेस जयपुर में आयोजित की गई। कोटा में विज्ञान केंद्र और तारामंडल का निर्माण किया जाएगा। अच्छा, राजस्थान में सरिस्का नेशनल पार्क है, रणथंभौर नेशनल पार्क है, केवलादेव घाना पक्षी विहार है और मुकुंदरा हिल टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली इंटरनेशनल ओपन शतरंज खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है अरविंद चित्रम्बर ने।
दिल्ली इंटरनेशनल ओपन शतरंज खिताब ये अरविंद चित्रम्बरम ने जीता। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है, ये है अरविंद चित्रम्बरम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने लेक डेवलपमेंट प्रोग्राम जारी किया है? तो अभी तेलंगाना सरकार ने लेक डेवलपमेंट प्रोग्राम जारी किया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है हैदराबाद और उसके आसपास जो 50 जल निकाय हैं इनका कायाकल्प किया जाए। इसके लिए तेलंगाना सरकार ने ये लेक डेवलपमेंट प्रोग्राम जारी किया। अब तेलंगाना, तो ये है मैप में तेलंगाना। तेलंगाना की कैपिटल क्या है? हैदराबाद। तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर कौन है? के चंद्रशेखर राव। और तेलंगाना के गवर्नर कौन है? डॉक्टर तमिलसाई सौंदरराजन। अभी तेलंगाना में समता कुंभ शुरू हुआ है। तेलंगाना पुलिस महानिदेशक के रूप में अंजनी कुमार ने पदभार ग्रहण किया है। तेलंगाना में नीम के पेड़ों की पत्तियां डाईबैक रोग से प्रभावित पाई गईं। तेलंगाना सरकार ने कांटी बेगुलु योजना को फिर से लॉन्च किया है। हैदराबाद ने वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड 2022 जीता और तेलंगाना सरकार ने आसरा पेंशन शुरू की है। इतना आपको तेलंगाना के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में दूसरी G twenty tourism working group की बैठक कहाँ होगी? तो ये पश्चिम बंगाल के सिलीगुड़ी और दार्जिलिंग में होगी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि किस राज्य के एनजीओ तपोवन को चिल्ड्रन चैंपियन अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो असम का एनजीओ है तपोवन, इसे अभी चिल्ड्रन चैंपियंस अवार्ड से सम्मानित किया गया। यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने पथश्री रास्ता श्री परियोजना का शुभारंभ किया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर NEXT EXAM सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh RC, I N D R E S H R C, Instagram पर Indresh RC सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो।
आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.